नमस्कार, मैं प्रिया। आज है सत्ताईस जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि आप रोजगार से जुड़े डेली के टॉप फाइव समाचार से अपडेटेड रहने के लिए हमारे नए यूट्यूब चैनल जियो वी पीवीटी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए जानते हैं Bihar की पच्चीस बड़ी खबरों को। लोकसभा सचिवालय ने निकाली रिक्तियां। लोकसभा सचिवालय ने head consultant, social media marketing consultant, graphic designer, content writer के कुल मिलाकर नौ पदों पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू या स्नातक या पीजी की डिग्री होना अनिवार्य है। इन पदों के लिए आवेदन भरने की अंतिम तारीख चार फरवरी दो हज़ार इक्कीस की तय की गई है, जो कि आप आधिकारिक website Lok Sabha docs dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी भी आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वेब लिंक पर जाकर ले सकते हैं। Bihar के आम नागरिक का होगा मुफ्त में टीकाकरण। Bihar विधानसभा चुनाव के दौरान ही Bihar वासियों को मुफ्त में टीका मुहैया करवाने का दावा किया गया था, जिस पर अब राज्यपाल फागू चौहान ने भी मुहर लगा दी है, जिसके तहत अब झंडोत्तोलन के बाद बीते दिन राज्यपाल फागू चौहान ने अपने अभिभाषण में कहा है कि Bihar में हर वर्ग और हर क्षेत्र के विकास के लिए राज्य सरकार दृढ़ संकल्पित है, न्याय के साथ विकास की नीति पर निरंतर कार्य कर रही है। उन्होंने कहा कि कोरोना संक्रमण को राज्य सरकार के अथक प्रयास से Bihar में काफी हद तक नियंत्रित रखने में सफलता मिली है। हर निवासी को निःशुल्क टीकाकरण का निर्णय सरकार ने ले लिया है। इतना ही नहीं, उन्होंने कोरोना के माहौल में गाइडलाइन का पालन किए जाने की बात भी कही है। Gandhimaidan में निकाली गई दस झांकियां। बीते दिन राजधानी पटना के Gandhimaidan में गणतंत्र दिवस समारोह के दौरान दस झांकियां निकाली गई, जिसमें कृषि विभाग की झांकी को पहला स्थान मिला है। कृषि विभाग की विभिन्न योजनाओं को इसमें दिखाया गया है। स्वास्थ्य विभाग की झांकी को दूसरा स्थान मिला। स्वास्थ्य विभाग की झांकी में कोरोना वैक्सीन और फ्रंटलाइन वर्कर्स को दिखाया गया। तीसरे नंबर पर दो झांकी को स्थान मिले है। महिला विकास निगम के साथ ही जल संसाधन विभाग की झांकी रही है। इस मौके पर राज्यपाल ने वीर सैनिकों को प्रशस्ति पत्र और पुरस्कार की राशि भी दी। हालांकि गणतंत्र दिवस के मौके पर कोरोना का असर देखने को मिला है। बिना दर्शकों के हुए इस कार्यक्रम में राज्यपाल फागू चौहान के झंडोत्तोलन और परेड की सलामी के साथ ही झांकियां भी निकाली गई। Bihar को कुल मिलाकर मिले चौबीस सम्मान। बीते दिन गणतंत्र दिवस के मौके पर राष्ट्रपति की तरफ से दिए जाने वाले पद्म पुरस्कारों के साथ साथ पुलिसकर्मियों को दिए जाने वाले वीरता पदक की घोषणा भी हो गई है। गृह मंत्रालय की तरफ से जारी सूची में देश के कुल मिलाकर एक हजार संतानवे लोगों को इसमें शामिल किया गया है, जिसमें Bihar के कुल मिलाकर चौबीस हस्तियों के नाम शामिल थे। यानी कि समूचे सम्मान में से Bihar का हिस्सा दो दशमलव एक आठ प्रतिशत देखने को मिला। दस को पद्म भूषण पुरस्कार मिला। Bihar के दिग्गज नेता दिवंगत केंद्रीय मंत्री रामविलास पासवान इस पुरस्कार से नवाजे गए हैं। इसके साथ ही चार को पद्मश्री सम्मान से भी सम्मानित किया गया है। पुरस्कार पाने वालों में गोवा की दिवंगत राज्यपाल मृदुला सिंह भी शामिल है। वहीं असाधारण काम करने वाले बत्तीस बच्चों को राष्ट्रीय बालवीर पुरस्कार मिला है। Bihar की इकलौती साइकिल गर्ल के नाम से चर्चा में आई ज्योति को यह पुरस्कार दिया गया है।
Bihar में कोरोना के मिले एक सौ से ज्यादा मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे में कुल मिलाकर एक सौ साठ मरीजों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद प्रभावितों की संख्या बढ़कर दो लाख साठ हजार एक सौ उनचालीस पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित टॉप तीन जिलों की बात करें तो राजधानी पटना में पैंसठ मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही गया में तेरह और saran में ग्यारह मामले सामने आए हैं। Bihar वासियों को अट्ठाईस से पहले राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं। Bihar वासियों को अट्ठाईस से पहले ठंड और कोहरे से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं जताई गई है। उत्तर पश्चिम दिशा से हवा का प्रवाह बढ़ने के कारण पिछले दो दिनों में कनकनी का माहौल देखने को मिल रहा है, जिसके बाद राजधानी पटना को छोड़कर बाकी शहरों का न्यूनतम तापमान आंशिक रूप से नीचे आ गया है। हवा की गति सामान्य होने के कारण अब भी सूबे में मध्यम से घने कोहरे की स्थिति बनी हुई है और मौसम भी शुष्क बना हुआ है। मौसमविदों की माने तो अट्ठाईस तक कोई राहत मिलने की उम्मीद नहीं जताई गई है। दिन में धूप देखने को मिलेगा, साथ ही कोहरे की स्थिति भी सुबह शाम में देखने को मिलती रहेगी। हवा में कनकनी के कारण धूप निकलने के बावजूद अधिकतम तापमान सामान्य से काफी नीचे बना हुआ है। राजधानी पटना में भी अधिकतम तापमान सामान्य से तीन डिग्री नीचे दर्ज किया गया है। अयोध्या आने वालों को sitamarhi भी लाना चाहती है Bihar सरकार। अयोध्या में आने वाले समय में राम मंदिर निर्माण के साथ ही पर्यटकों की संख्या में भी व्यापक वृद्धि होने का अनुमान लगाया जा रहा है। इसी को देखते हुए अब Bihar सरकार भी अयोध्या आने वाले पर्यटकों को sitamarhi लाने की योजना को लेकर काम कर रही है, जिसके तहत पर्यटन मंत्री जीवेश कुमार मिश्रा ने कहा है कि जानकी जन्मस्थली पावन पुण्य धरा है। श्री राम जन्मभूमि अयोध्या की तरह ही मां जानकी का भव्य मंदिर निर्माण कार्य किया जाना है। उड़ान यात्रा के तहत अयोध्या और sitamarhi के बीच हेलीकॉप्टर सेवा भी शुरू की जाएगी। उन्होंने कहा है कि श्रम से संसाधन और संसाधन के बूते यहां का विकास कराया जाएगा। अयोध्या और sitamarhi के बीच हवाई सेवा शुरू होने के बाद मिथिला इलाके में पर्यटकों की आवाजाही कई गुना बढ़ जाने की उम्मीद भी की जा रही है। Bihar बोर्ड के परीक्षार्थियों को देना होगा पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर। इस साल होने वाले Bihar बोर्ड मैट्रिक और इंटर परीक्षा दो हज़ार इक्कीस की तैयारी शुरू हो चुकी है। इंटर की परीक्षा एक से तेरह फरवरी तक आयोजित होने वाली है। परीक्षा की शुरुआत साढ़े नौ बजे सुबह से होगी। हालांकि परीक्षार्थियों को यह साफ कह दिया गया है कि परीक्षा में सबसे पहले छात्रों को ओ एम आर शीट भर के देना होगा, जिसके तहत बोर्ड ने यह साफ कर दिया है कि सभी परीक्षा केंद्र पर ग्यारह बजे ओ एम आर उत्तर पत्रक संग्रह कर लिया जाएगा। वहीं बारह बज के पंद्रह मिनट पर आयोजित होने वाली परीक्षा की ओ एम आर शीट दस बजकर पैंतालीस मिनट पर जमा कर ली जाएगी। परीक्षार्थियों को पहले ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को ही हल करना होगा। गणतंत्र दिवस के मौके पर निकाला गया इक्यावन मीटर तिरंगा यात्रा। बीते दिन गणतंत्र दिवस के मौके पर कैमूर जिले के रामगढ़ में इक्यावन मीटर लंबा तिरंगा निकालकर रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। इस दौरान ग्राम भारती कॉलेज से लेकर पूरा बाजार घूमते हुए पेट्रोल टंकी तक पैदल मार्च निकाला गया। इसमें लगभग पांच हजार युवक शामिल थे, जिसमें पंद्रह से तीस साल तक के युवक की ज्यादा भागीदारी देखने को मिली। वहीं इस यात्रा में शामिल लोगों का जगह जगह फूल माला डालकर स्वागत किया गया। वहीं चौक चौराहे पर फूलों की वर्षा की गई।
Bihar के इस विधायक ने पास की बी पी एस सी की परीक्षा। Bihar के एक विधायक ने इतिहास रच दिया है। भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर sitamarhi के भतनाहा सीट से जीतने वाले युवा विधायक अनिल कुमार ने बी पी एस सी की परीक्षा में अपना लोहा मनवाया है। इन्हें बी पी एस सी मेंस में सफलता मिली है, जिसके बाद बधाई देने वालों का तांता लग गया है। sitamarhi के भतनाहा विधानसभा के नवनिर्वाचित विधायक अनिल कुमार को बी पी एस सी मेन्स की परीक्षा में सफलता मिली है। बी पी एस सी परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद भाजपा विधायक अनिल कुमार ने बताया कि उन्होंने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही यह सफलता हासिल कर ली है। हालांकि वो पेशे से एक इंजीनियर हैं। नई सम्मान योजना में रुचि नहीं ले रहे हैं किसान। Bihar में किसान सम्मान के लिए बनाई जा रही नई योजना में अब किसान रुचि नहीं ले रहे हैं। कई बार तारीख बढ़ाने के बाद भी सभी प्रखंडों से आवेदन नहीं मिल पाता है। रबी के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू होने पर एक बार फिर से वही परेशानी सामने आई है। मिली जानकारी के अनुसार लगभग सौ प्रखंड ऐसे हैं जहां से सभी फसलों के लिए आवेदन नहीं मिले हैं। आपको बता दें कि अब तक नए किसान सम्मान योजना के तहत हर फसल के लिए अलग अलग किसानों का चयन हो गया है। रबी मौसम में गेहूं के लिए आवेदन सभी जिलों से लिए जा रहे हैं, तो मक्का के लिए सिर्फ दो जिले से अब तक गेहूं के लिए बामेती को चार हजार चार सौ अंठानवे किसान ने आवेदन दिया है। स्कूल खोलने को लेकर अब तीस जनवरी को होगी क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक। Bihar में जूनियर कक्षा को खोलने पर सोच विचार किया जा रहा है। इसको लेकर अब तीस जनवरी को बैठक होने वाली है। मिली जानकारी के अनुसार कक्षा एक से लेकर आठवीं तक के छात्रों के लिए स्कूल के दरवाजे कब खुलेंगे, इसका फैसला क्राइसिस मैनेजमेंट ग्रुप की बैठक में लिया जाना है, जिसमें यह तय होगा कि जूनियर छात्रों के स्कूल कब खोले जाएंगे। उम्मीद की जा रही है कि फरवरी से निचली कक्षाओं को खोला जा सकता है। दीपक कुमार ने बताया है कि पहले पच्चीस जनवरी को जूनियर स्कूल खोलने के मुद्दे पर आपदा प्रबंधन की बैठक प्रस्तावित थी, लेकिन राज्य में पड़ने वाली भीषण ठंड को देखते हुए बैठक अगले सप्ताह करने का निर्णय लिया गया है। बैठक तीस जनवरी को हो सकती है। फर्जी शिक्षकों की पहचान को लेकर अब शिक्षा विभाग ने निकाली नई तरकीब। Bihar में फर्जी शिक्षकों की पहचान करने के लिए एक पत्र जारी किया गया है। सरकार का यह मानना है कि Bihar के पंचायती राज संस्थान एवं नगर निकाय सरकार का आदेश नहीं मान रहे हैं। शिक्षा विभाग ने शिक्षकों की पड़ताल करने के लिए एक नई तरकीब निकाली है, जिसमें शिक्षा विभाग ने कहा है कि साल दो हज़ार छह से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक की अवधि में नियोजित शिक्षकों के प्रमाण पत्र की जाँच को लेकर कुछ नियोजन इकाई सहयोग नहीं कर रही है। फर्जी शिक्षकों की जाँच के लिए शिक्षा विभाग ने एक वेब पोर्टल तैयार करने का निर्णय कर लिया है। वेब पोर्टल पर जिन शिक्षकों के प्रमाण पत्र जांच हेतु प्राप्त नहीं हुए हैं, उनके जिलावार, प्रखंडवार, नियोजन इकाईवार विवरण संबंधित जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी के कार्यालय द्वारा अपलोड किया जाएगा। भाजपा ने महामंत्रियों को दिया जिले का प्रभार। Bihar भाजपा ने प्रदेश महामंत्रियों और उपाध्यक्षों को जिला का प्रभार दिया है। प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने इस संबंध में पत्र जारी कर दिया है। जारी किए गए पत्र के अनुसार महामंत्री संजीव चौरसिया को शाहबाद का कैमूर, rohtas, बक्सर और भोजपुर शामिल है। वहीं गया क्षेत्र का चार और पटना का तीन संगठन जिला का प्रभारी बनाया गया है, जबकि दूसरे महामंत्री जनक चमार को तिरहुत, चंपारण और saran का क्षेत्र दिया गया है। तीसरे महामंत्री देवेश कुमार को मिथिला, बेगूसराय और कोसी का प्रभार दिया गया है। महामंत्री सुशील चौधरी को munger, नालंदा, सीमांचल और भागलपुर का प्रभार दिया गया है। इसके साथ ही उपाध्यक्ष अजय निषाद को ओ बी सी मोर्चा, अनुसूचित जाति मोर्चा, जनजाति मोर्चा एवं अल्पसंख्यक मोर्चा का प्रभार दिया गया है। उपाध्यक्ष नीतीश मिश्रा को युवा मोर्चा, महिला मोर्चा एवं किसान मोर्चा का प्रभार दिया गया है। राजेंद्र गुप्ता को प्रवक्ता एवं मीडिया प्रभारी का जिम्मा दिया गया है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से है दर्ज। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से अहम मानी जाती है। आज ही के दिन राष्ट्रपति वी वी गिरी ने उन्नीस सौ चौहत्तर में नई दिल्ली के तीन मूर्ति स्थित नेहरू मेमोरियल म्यूजियम को राष्ट्र को समर्पित किया था। उन्नीस सौ अट्ठासी में पहली बार हेलीकॉप्टर डाक सेवा का उद्घाटन आज ही के दिन किया गया था। उन्नीस सौ बाईस में भारतीय हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध अभिनेता अजीत का जन्म हुआ था। उन्नीस सौ सात में प्रसिद्ध साहित्यकार और पत्रकार पंडित सीताराम चतुर्वेदी का जन्म हुआ था। भारत के आठवें राष्ट्रपति रहे श्री आर वेंकटरमन जी का दो हज़ार नौ में उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया था। सी बी आई ने Lalu Yadav के दस्तावेज का किया विरोध। लालू प्रसाद यादव इन दिनों दिल्ली एम्स में इलाजरत हैं। वहीं उनकी सेहत को लेकर भी डॉक्टरों ने अपना बयान जारी करते हुए उन्हें सामान्य बताया है। वहीं इसी बीच लालू प्रसाद यादव ने हाल ही में अपने दस्तावेजों को जमा किया था, जिसमें उन्होंने अपनी सजा की आधी अवधि पूरी होने की बात कही है। हालांकि अब उनके इस दस्तावेज पर सी बी आई ने विरोध कर दिया है, जिसके तहत सी बी आई ने हाईकोर्ट से कहा है कि जिस मामले में लालू प्रसाद यादव आधी सजा काटने का दावा कर रहे हैं, जमानत मांग रहे हैं, उसमें वो आधी सजा भी पूरी नहीं हुई है। सी बी आई ने सी आर पी सी की धारा चार सौ सत्ताईस का मामला भी उठाया है और कहा है कि दुमका कोषागार से जुड़े मामले में लालू प्रसाद यादव एक दिन भी जेल में नहीं रहे हैं। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे नंदलाल बोस की। नंदलाल बोस का जन्म Bihar के तारापुर में साल अठारह सौ बयासी को हुआ था। नंदलाल बोस आधुनिक भारतीय कला के अग्रदूतों में से एक थे और प्रासंगिक आधुनिकतावाद के प्रमुख व्यक्ति थे। अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य बोस को उनकी भारतीय शैली के लिए जाना जाता था। वो उन्नीस सौ बाईस में शांति निकेतन के कला भवन के प्राचार्य बने थे। वो टैगोर परिवार और अजंता के भित्त चित्रों से प्रभावित थे। उनकी क्लासिक कृतियों में भारतीय पौराणिक कथाओं, महिलाओं और ग्राम जीवन के दृश्यों के चित्र शामिल हैं। आज कई आलोचक भारत के सबसे महत्वपूर्ण आधुनिक चित्रों में से उनके चित्र को मानते हैं। उन्नीस सौ छिहत्तर में उन्होंने भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण साथ ही साथ सरकार के संस्कृति विभाग की जिम्मेदारी भी संभाली थी। Lalu Yadav को रिहा करने की मांग ने पकड़ी रफ्तार। Lalu Yadav की तबीयत को देखते हुए अब उन्हें रिहा करने की मांग देखने को मिल रही है। इसको लेकर उनके ही बेटे बेटियों ने मिलकर सोशल मीडिया पर एक अनोखे मुहिम की शुरुआत की है। इतना ही नहीं, उनके बड़े बेटे तेज प्रताप यादव ने तो दो लाख पोस्ट कार्ड राष्ट्रपति को सौंपने की बात तक कही है। तेज प्रताप यादव ने अभियान की शुरुआत करते हुए कहा है कि लालू जी को झूठे मुकदमे में फंसा दिया गया है। उन्होंने कहा कि जो लोग फंसे थे उन्हें छोड़ दिया गया है, लेकिन गरीबों की आवाज लालू जी को जेल में बंद रखा गया है। उन्होंने कहा कि दो लाख पोस्ट कार्ड छपवाया गया है, जल्द ही इसे राष्ट्रपति को सौंपा जाएगा।
lakhisarai के श्रृंगी ऋषि में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। जिला मुख्यालय के दस किलोमीटर दूर चानन और कजरा के पहाड़ी क्षेत्र में बसा है श्रृंगी ऋषि धाम। इस जगह का नाम श्रृंगी ऋषि के नाम पर रखा गया है। श्रृंगी ऋषि धाम में ऐसी मान्यता है कि राजा दशरथ पुत्र की प्राप्ति के लिए श्रृंगी ऋषि धाम पधारे थे। कहा यह भी जाता है कि बाबा श्रृंगी ऋषि के प्रताप से राजा दशरथ को भगवान राम सहित चारों पुत्रों की प्राप्ति हुई। उसके बाद राजा दशरथ ने अपने पुत्रों को यहाँ मुंडन भी करवाया था। इस धाम में भगवान शिव एवं माता पार्वती की अद्भुत मूर्तियां विराजमान है। आपको बता दें कि श्रृंगी ऋषि धाम में एक स्नान कुंड भी है। स्थानीय लोगों के अनुसार इस कुंड में स्नान करने से कई सारी बीमारियां दूर होती हैं। गणतंत्र दिवस के अवसर पर किसानों का दिखा उग्र प्रदर्शन। गणतंत्र दिवस के मौके पर किसानों का उग्र प्रदर्शन बीते दिन देखने को मिला, जहां पहले से निर्धारित कार्यक्रम के तहत किसानों ने ट्रैक्टर रैली बीते दिन निकाला था। हालांकि ट्रैक्टर रैली के दौरान किसान काफी ज्यादा उग्र नजर आए, जिसके तहत किसानों ने बैरिकेड तो तोड़े ही, साथ ही उन्होंने लाल किले पर भी चढ़कर किसानों ने अपना झंडा फहराया। हालांकि किसान संगठन को लाल किला तक जाने की अनुमति दी ही नहीं गई थी, मगर फिर भी उग्र किसानों ने किसी की नहीं सुनी और लगातार नियमों का उल्लंघन करते रहे। फरीदाबाद के पास तो किसानों पर पुलिस को बल का प्रयोग भी करना पड़ा। हालांकि गणतंत्र दिवस के इस अवसर पर किसानों के इस रवैये ने कई सवाल खड़े कर दिए हैं। वहीं दूसरी तरफ किसान संगठन के नेताओं ने इस पूरे मामले से पलड़ा झाड़ लिया है। कला एवं शिल्प महाविद्यालय के बयासीवां स्थापना दिवस पर सांस्कृतिक कार्यक्रम का हुआ आयोजन। राजधानी पटना स्थित कला एवं शिल्प महाविद्यालय के बयासीवें स्थापना दिवस के अवसर पर प्रदर्शनी सह सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम का विधिवत उद्घाटन पटना विश्वविद्यालय के कुलपति गिरीश कुमार चौधरी ने महाविद्यालय के संस्थापक राधा मोहन की मूर्ति पर माल्यार्पण कर किया। कुलपति ने कला एवं शिल्प महाविद्यालय के प्रांगण में छात्रों द्वारा बनाए गए कृतियों एवं प्रदर्शनी का अवलोकन भी किया। विभिन्न विषयों पर आधारित चित्र, मूर्ति, छापा चित्र एवं फोटोग्राफी विधा को छात्रों ने प्रदर्शित किया। प्राचार्य डॉक्टर अजय कुमार पांडे ने बताया है कि छात्रों को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ा है, क्योंकि वो अपनी कलाकृतियों को दूसरे लोगों के साथ साझा नहीं कर सकते थे, लेकिन अब धीरे धीरे सभी चीजें सामान्य हो रही है। अश्विन ने पुजारा को दिया चैलेंज। इंग्लैंड के खिलाफ खेले जाने वाले मैच से पहले टीम इंडिया के स्टार स्पिनर are Ashwin ने स्टार टेस्ट बल्लेबाज चेतेश्वर पुजारा को लेकर एक चैलेंज दिया है। उन्होंने टीम इंडिया के बैटिंग कोच विक्रम राठौर के साथ बातचीत के दौरान कहा है कि अगर इंग्लैंड के खिलाफ आने वाली सीरीज में पुजारा ने मोइन अली या फिर किसी अन्य स्पिनर की गेंद पर क्रीज से बाहर निकलकर हवा में शॉट खेला तो वो आधी मूंछ कटवा कर खेलने उतरेंगे। अश्विन ने कहा है कि यह एक ओपन चैलेंज है। पुजारा अपनी डिफेंसिव तकनीक के लिए जाने जाते हैं और इसके लिए उनकी तारीफ और आलोचना दोनों होती रहती है। आपको बता दें, भारत और इंग्लैंड के बीच मैच अगले महीने से शुरू होने वाली है।
अंकिता लोखंडे ने सुशांत के साथ शेयर की अनदेखी तस्वीर। अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत ने पिछले साल ही कथित तौर पर अपनी जान ले ली थी। हालांकि उनके प्रशंसक आज भी उन्हें नहीं भूल पाए हैं। वहीं समय समय पर उनकी एक्स गर्लफ्रेंड अंकिता लोखंडे भी उन्हें याद करते हुए कई फोटोज को साझा करती रहती हैं। इसी क्रम में अब अंकिता ने एक बार फिर से सुशांत से जुड़ी एक तस्वीर को शेयर किया है। हाल ही में अंकिता लोखंडे ने फैन संग सोशल मीडिया पर सवाल जवाब राउंड किया। इसमें एक फैन ने उनसे सुशांत सिंह राजपूत संग अनदेखी मेमोरी शेयर करने के लिए कहा। अंकिता ने साल दो हज़ार सोलह की एक फोटो शेयर की जिसमें वो सुशांत संग लाइव वीडियो कॉल करती नजर आ रही हैं। उस समय Sushant Singh Rajput film Dhoni the untold story की शूटिंग में व्यस्त थे। वहीं अंकिता लोखंडे घर पर थी और सुशांत को मिस कर रही थी। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव छब्बीस जनवरी को बाईस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम अड़तालीस हजार तीन सौ तीस रुपए था। वहीं चौबीस कैरेट के लिए प्रति दस ग्राम उनचास हजार तीन सौ तीस रुपए था। वहीं अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो छियासठ हजार पांच सौ रुपए था। इसके अलावा राजधानी पटना में पेट्रोल की कीमत अट्ठासी दशमलव तीन सात रुपए प्रति लीटर हो गई है। वहीं डीजल छिहत्तर दशमलव एक नौ रुपए प्रति लीटर हो गया है। पुरानी गाड़ियों पर ग्रीन टैक्स लगेगा। पर्यावरण की चिंताओं को देखते हुए केंद्र सरकार पुराने वाहनों पर ग्रीन टैक्स लगाने की तैयारी कर रही है। केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने पर्यावरण को प्रदूषित करने वाली पुरानी गाड़ियों पर ग्रीन टैक्स के रूप में लेवी लगाने के एक प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इस प्रस्ताव को परामर्श के लिए राज्यों को भेजा जाएगा। इसके बाद इसे औपचारिक रूप से नोटिफाई किया जाएगा। आठ साल से अधिक पुरानी ट्रांसपोर्ट गाड़ियों पर फिटनेस सर्टिफिकेट के रिन्यूअल के समय रोड टैक्स के दस से पच्चीस फीसदी की दर से ग्रीन टैक्स चार्ज किया जा सकता है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है सुनील कुमार महतो, रविंद्र पासवान, अशोक कुमार, गायत्री कुमारी, गौतम कुमार, मृत्युंजय कुमार, श्वेता रॉय प्रदीप, मिथुन कुमार पंडित, शैलेंद्र प्रसाद, संजय कुमार, रमेश कुमार, असलम राज, मोहम्मद राजा, अनिल कुमार। इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के इस सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में सरकारी स्कूल के पिछड़ने का मुख्य कारण क्या हो सकता है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। अगर आप ये वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। और अगर आप ये वीडियो हमारा फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।